नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मनमोहन। स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, पिछले एक वीडियो में मैंने आपको बताया था किस प्रकार हम एक motorized curtain बना सकते हैं, ठीक है, जिसे हम रिमोट से कंट्रोल कर सकते हैं, मोबाइल फ़ोन से ब्लूटूथ के थ्रू कंट्रोल कर सकते हैं, वाईफाई से या ओवर the internet control कर सके, ठीक है। तो पिछले वीडियो में मैंने आपको इसे केवल बैटरी से ऑपरेट करके बताया था, एक D P D T switch के थ्रू, जिससे हम ओपन और क्लोज़ कर पा रहे थे इस कर्टन को, ठीक है। आप लोगों ने इस वीडियो को काफ़ी पसंद किया, इसके लिए मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूं। और कई लोगों ने कमेंट किया था कि इसे मैं मोबाइल फ़ोन से ब्लूटूथ के थ्रू ऑपरेट करके बताऊं, इवन ऐप भी बनाना सिखाऊं, मोबाइल ऐप, ठीक है, ब्लूटूथ वाली। तो मैं आज के इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा कैसे इस पर्दे को हम जो है हमारे मोबाइल फ़ोन से एक एंड्रॉयड ऐप की मदद से कंट्रोल कर पाएंगे, ठीक है। दोस्तों, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। आपका हर एक कमेंट मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हर एक कमेंट मेरे लिए खास है, तो बिल्कुल कमेंट करने से ना चूके, ठीक है। चलिए अब देखते हैं इसे कैसे हम ब्लूटूथ से ऑपरेट करें। दोस्तों, कर्टन के मैकेनिज्म में हमने एक गियर मोटर यूज़ किया था, ठीक है। तो ये हमारी गियर मोटर है और इस मोटर को ड्राइव करने के लिए हम मोटर ड्राइवर यूज़ करेंगे, ठीक है। तो ये एल टू नाइन थ्री हमारा मोटर ड्राइवर मॉड्यूल है और ये दो मोटर को कंट्रोल कर सकता है, लेकिन हमें एक ही मोटर कंट्रोल करनी है, ठीक है। इसके ऊपर भी सेपरेट वीडियो मैंने बना रखा है कैसे इस ड्राइवर के थ्रू मोटर को कंट्रोल करते हैं। इवन I सी के ऊपर भी काफ़ी वीडियोज़ बनाए हैं, तो उसके लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। हम एक Arduino ऊनो लेंगे, इसके थ्रू हम मोटर ड्राइवर को ड्राइव करवाएंगे और फिर मोटर ड्राइवर हमारा मोटर को ऑन ऑफ करेगा, ठीक है। ओके, तो हम क्या करेंगे, एक H C zero five Bluetooth module लेंगे। इस मॉड्यूल के थ्रू हम जो है हमारे Arduino को इंस्ट्रक्शन देंगे मोबाइल ऐप के थ्रू, ठीक है। और फिर हमारा कंट्रोलर जो है मोटर को रिवर्स और फॉरवर्ड रन करवाएगा, स्टॉप भी करवाएगा और इस तरह से हमारा पूरा मैकेनिज्म वर्क करने वाला है। I hope mechanical part तो आप पूरा सीख गए होंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पर हम बारह वोल्ट देंगे, बारह वोल्ट यहाँ जो वोल्टेज इन है ना, यहाँ से आउट होंगे और वो बारह वोल्ट जो है हम हमारे मोटर ड्राइवर को दे सकते हैं। मोटर ड्राइवर क्या होगा कि इसको फाइव वोल्ट भी दिया जाता है और बारह वोल्ट भी दिया जा सकता है, आप यहाँ देख सकते हैं। तो फाइव वोल्ट से क्या होगा कि इसकी आईसी वर्क करेगी और बारह वोल्ट आईसी ऑपरेट करेगी, जो कि स्विचिंग होगी हमारी मोटर के लिए, ओके। तो इस तरह से इसको दोनों सप्लाई दी जाएगी। हम एक मोटर लेंगे जो यहाँ ऊपर की तरफ कनेक्ट कर देंगे इस प्रकार से। चलिए मैं कनेक्ट करके ही बता देता हूँ आपको कैसे इसको यूज़ करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम जो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये ग्रीन कलर का जो पोर्ट है पीसीबी कनेक्टर, यहाँ पर ये दो वायर मैं कनेक्ट कर देता हूँ जो यहाँ पर डीसी मोटर के हैं, ठीक। पीसीबी टर्मिनल के स्क्रू हम टाइट कर देंगे जिससे कि वायर अच्छी तरह से फिक्स हो जाए, ठीक है। इसके बाद हम जो हमारे मोटर ड्राइवर मॉड्यूल की वायरिंग समझेंगे। देखिए इसमें फाइव वोल्ट, ग्राउंड और ट्वेल्व वोल्ट तीन तरह की सप्लाई दी जाएगी, ठीक है। तो हम यहाँ पर तीन पिन का जंपर वायर लेंगे, ये रहा, ठीक है। तो हम इसको क्या करेंगे कि जो मेल वाले हैं वो Arduino में लगाएंगे, ये वाला हिस्सा, ठीक है। तो इसमें येलो को हम लगाएंगे ट्वेल्व वोल्ट में, जो कि वोल्टेज इन है, और फिर ग्रीन वाला ग्राउंड और फाइव वोल्ट पे हम फाइव लगा देंगे, ठीक है, ब्लू वाला वायर लगा देंगे। तो ये येलो जो हमने लगाया वोल्टेज इन में, जो कि ट्वेल्व वोल्ट देगा, ठीक है। ग्राउंड में हम ग्रीन को जोड़ रहे हैं और ये जो है ब्लू वाला ये फाइव वोल्ट के लिए यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं, ये देखिए, ठीक है। अब इसको हम यहाँ पर हमारा जो ये मोटर ड्राइवर है इस पर जोड़ देंगे। देखिए जो येलो वाला है, ब्लू वाले को सबसे पहले हम फाइव पे जोड़ते हैं, ये फाइव वोल्ट, ठीक है। और इसमें देखिए दो दो पिन हर एक की है, दो पिन फाइव वोल्ट की है, दो पिन ग्राउंड की है और दो पिन जो है ट्वेल्व वोल्ट की है। ओके, तो यहाँ पर हम ये फाइव वोल्ट के लिए ब्लू वायर लगाते हैं और ग्रीन वायर को लगाया ग्राउंड के लिए, और ये वाला जो है हमारा येलो वायर इसको हम यहाँ पर ट्वेल्व वोल्ट में लगा देते हैं। जो डीसी जैक से हम पावर देंगे अडेप्टर के थ्रू वो इसको यहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। कहाँ पर? येलो वायर से इस मोटर ड्राइवर को मिल जाएंगे। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है दो वायर्स कनेक्ट होंगे। ये दो वायर्स जो है इसका डायरेक्शन फिक्स करेंगे, कौन से डायरेक्शन में जो इस मोटर को मूव करना है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो उसको कैसे रन कराना है मैं मैं आपको बता देता हूँ अभी, ठीक है। हम एक वायर लेंगे और उस वायर की मदद से इसको अभी मोटर को दोनों डायरेक्शन में चला के बताएंगे इस मोटर ड्राइवर से। फिलहाल कोई प्रोग्रामिंग अभी हमने की नहीं है, अभी केवल टेस्टिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो ये डीसी जैक लगाया हमने, Arduino को पावर मिल गया, मतलब वही पावर यहाँ मोटर ड्राइवर तक आ चुका है। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर देखिए, यहाँ जैसे टच कर रहा हूँ ना, हाथ से भी अर्थिंग और पॉजिटिव पल्स जा रही है जिससे वो रोटेट कर रही है। हम एक वायर लेंगे, ठीक है, दोनों तरफ फीमेल पोर्ट है इसमें, तो एक वायर को हम यहाँ लगाएंगे जो कि प्लस फाइव वोल्ट में जोड़ रहे हैं, ठीक है। तो ये प्लस फाइव वोल्ट जब हम यहाँ पर मोटर ड्राइवर को देंगे तब इसके अलग अलग पिन पे जोड़ने पे, मोटर ड्राइवर में जो इनपुट के पोर्ट है ना दो, वहाँ पर जब जोड़ेंगे तो एक बार में क्लॉकवाइज, एक बार में ये एंटी क्लॉकवाइज चलेगी। देखिए ज़रा, जैसे यहाँ जोड़ रहा हूँ तो ये क्लॉकवाइज चल रही है, इसको हटा के मैं जब इस तरफ दूंगा तो ये एंटी क्लॉकवाइज चल रही है। बारह वोल्ट पे चल रही है, इसलिए ये काफ़ी फास्ट हमको दिखाई दे रही है, ठीक है। ओके, तो यहाँ पर आपको मोटर ड्राइवर को तो कंट्रोल करना आ ही गया होगा। अब हम डेफिनेटली इसको ब्लूटूथ के थ्रू कंट्रोल करने हैं, एच सी जीरो फाइव के थ्रू, जिसमें प्रोग्रामिंग भी लगेगी और मोबाइल ऐप भी लगेगी, ठीक है। अगर मोबाइल ऐप आप बनाना सीखना चाहते हो तो कमेंट करके मुझे बताइए कि क्या आप सीखना चाहते हैं मोबाइल ऐप बनाना Arduino की, ठीक है। तो मैं उसके लिए अलग एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। फिलहाल मैं आपको एक ऐप जो है यहाँ पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, जो कि एच सी जीरो फाइव के थ्रू हम कम्युनिकेट कर पाएंगे Arduino से, ठीक है। तो वो ऐप जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। ओके, तो एच सी जीरो फाइव में हम चार वायर्स होते हैं, देखिए बीच के जो चार है ना केवल उन्हीं को कनेक्ट करना है। ओके, तो अब यहाँ पर देखेंगे कि वी सी सी, ये रेड वाला वायर, सॉरी पिंक वाला या वॉलेट कह लीजिए, ठीक है। फिर ग्रे वाला ग्राउंड है, फिर टी एक्स और आर एक्स होता है, तो टी एक्स में वाइट है और आर एक्स में कौन सा है, ब्लैक। ओके, तो इसको हम कैसे लगाना है, देखिए जो इस Arduino का टी एक्स है वो इसमें एच सी जीरो फाइव में आर एक्स पर जुड़ेगा और इसका आर एक्स उसके टी एक्स में, ठीक है, वाइस वर्सा। ओके, तो अब हम इसको जो है कनेक्ट करने वाले हैं। देखिए यहाँ पर ये फाइव वोल्ट फाइव वोल्ट या थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट देंगे हम, ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है, ताकि सेफ रहेगा। और ये वाला जो है ग्रे वाला ग्राउंड में जोड़ दिया। अब ये टी एक्स are x जुड़ा हुआ है, तो जो हमारा एच सी जीरो फाइव का टी एक्स है वो Arduino के are x में जुड़ेगा, ठीक है, और आर एक्स इसके टी एक्स में जुड़ेगा। लेकिन ध्यान रहे जब हम प्रोग्रामिंग करते हैं ना तब इस कनेक्शन को निकाल लीजिएगा, नहीं तो कोड अपलोड नहीं होगा, ठीक है, आप परेशान हो जाएंगे।
ओके, तो अब यहाँ पर जो इनपुट के वायर्स है ना, ये जोड़ने हैं हमको कहाँ से, Arduino से। तो हम दो पिन यूज़ करेंगे। पिन नंबर इस तरह का एक जंपर वायर ले लेते हैं और दोनों टाइप का, ये एक तरफ फीमेल और एक तरफ मेल वायर है ये, ठीक है। तो फीमेल वाले हमने यहाँ पर लगा दिए हमारे मोटर ड्राइवर पर, और जो मेल वाले हैं वो वहाँ पर Arduino की पिन नंबर नाइन और टेन, सॉरी एट और नाइन पर लगाएंगे। ओके, ये यहाँ पर एट और नाइन है, इस पर यहाँ पर हम जोड़ देते हैं। ओके, तो ये हमने यहाँ पर Arduino पे जोड़ दिया। देखिए यही कनेक्शन है, ठीक है। वायरिंग काफ़ी उलझी हुई आपको दिख रही होगी, तो इसको मैं व्यवस्थित कर देता हूँ। और एक काम करते हैं, इसको बारह वोल्ट की बैटरी के साथ लगा देते हैं, ताकि अगर लाइट्स नहीं होगी, मतलब अडेप्टर अगर ऑफ हुआ तो भी हमारा जो है वो कर्टन तो ऑन ऑफ होना चाहिए ना। चलिए अब इस पूरे सर्किट को हम एक बोर्ड के ऊपर फिक्स कर देते हैं, फिर इसमें यू एस बी केबल लगाकर इसे प्रोग्राम कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एक बोर्ड के ऊपर पूरा सर्किट फिक्स कर दिया, जिसमें हमने एक बारह वोल्ट की बी एम एस वाली बैटरी भी लगाई है, ठीक है, ताकि अगर लाइट्स ऑफ हो जाए तो भी हमारा बैटरी पर हमारा सिस्टम चलता रहेगा। और इसमें बी एम एस लगा हुआ है, इसलिए ओवर चार्जिंग, डीप डिस्चार्जिंग वगैरह की कोई प्रॉब्लम रहेगी नहीं। ये हमारा मोटर कंट्रोलर है, जिसके ऊपर ही हमने एक अठहत्तर जीरो पाँच आई सी लगा दी है, क्योंकि शायद हमारे Arduino के ऊपर जो आई सी वो ख़राब हो सकती है इस लोड से। ओके, तो अभी यहाँ पर आप देखेंगे Bluetooth H C zero five module लगा हुआ है और ये हमारा Arduino से कनेक्टेड है, और यहाँ पे एक पावर स्विच भी लगाया है जो कि बैटरी के थ्रू Arduino को जा रहा है। ओके, तो यहाँ से पावर ऑन ऑफ कर सकते हैं। ओके, तो इसे हमने एक बोर्ड के ऊपर फिक्स किया है। बोर्ड के ऊपर आप देख सकते हैं एक होल है जिससे हम इसको वॉल पर फिक्स कर सकते हैं, वॉल माउंट कर देंगे। ओके, तो चलिए अब क्या करना है, एक हम इसमें केबल लगाएंगे और इसमें कोड अपलोड करेंगे। ये हमारा देखिए टी एक्स are x, इसको निकाल लेंगे। अगर इसको नहीं निकालेंगे ना इन वायर्स को तो हमारा कोड अपलोड नहीं होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए तो अब इसमें हम यू एस बी केबल लगाते हैं और इसको कंप्यूटर से जोड़कर इसमें कोड अपलोड करते हैं। और जो कोड की लाइन्स है वो भी मैं आपके सामने अभी समझा दूंगा आपको पूरा कोड अच्छी तरह से, ताकि आप अपना कोड खुद डिज़ाइन कर सकें। ओके, तो हमने यहाँ पर ये यू एस बी केबल जो है यहाँ पर अब हम अपने कंप्यूटर से जोड़ देते हैं और Arduino I D में जो हमारा कोड है उसे ओपन करते हैं, जो bluetooth curtain का कोड है। यहाँ पर आप कोड देख सकते हैं, ठीक है। अगर I hope आपको दिखाई दे रहा होगा, अगर नहीं दिखाई दे रहा तो मैं जूम इन कर देता हूँ। इसके अलावा इसके स्क्रीनशॉट्स आपको मेरे ब्लॉग पर भी मिल जाएंगे, ब्लॉग का एड्रेस आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप मेरी वेबसाइट ओपन कर सकते हैं। चलिए ये कोड पूरा मैं आपको समझा देता हूँ। पहली दो लाइन जो है वो डिक्लेयर कर रही है कि पिन नंबर एट और नाइन जो है वो मोटर की पिन है, ठीक है। मोटर पिन वन और मोटर पिन टू, ये Arduino के पिन नंबर एट और नाइन पर कनेक्ट होगी, जो मोटर का डायरेक्शन फिक्स करेगी, क्लॉकवाइज घूमना या एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। सेटअप सेक्शन के अंदर यहाँ पर पहली दो लाइन्स जो है वो बताएगी कि ये जो मोटर पिन वन और मोटर पिन टू जो है ये आउटपुट की पिन है, ठीक है। इसके बाद सीरियल मॉनिटर ऑन करेंगे और सीरियल मॉनिटर पे हम एक मैसेज डिस्प्ले करेंगे कि bluetooth curtain. ओके, इसके बाद हम वॉइड लूप सेक्शन में जाएंगे। देखिए यहाँ पर सेटअप सेक्शन कंप्लीट हो गया, अब लूप सेक्शन में जाएंगे। लूप सेक्शन में हम क्या करेंगे, देखिए इतना बड़ा जो एक कोड है पूरी सारी हर एक लाइन बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर if serial dot available, अगर सीरियल अवेलेबल हुआ, मतलब ब्लूटूथ के थ्रू जो ट्रांसमिशन होगा ना उसे सीरियल ट्रांसमिशन कहते हैं हम, ठीक है। तो वहाँ पर अगर कुछ अवेलेबल हुआ तो उस वैल्यू को ये क्या करेगा, डायरेक्शन में रिसीव कर लेगा, ठीक है। तो जो डायरेक्शन है अगर उसकी वैल्यू सिक्सटी फाइव हुई, ठीक है, तो क्या करना है, इसको क्लॉकवाइज घुमाना है मोटर को, या फिर कर्टन को हम ओपन कर रहे हैं इसको, ठीक है। और अगर जो है इसकी वैल्यू जो है जो भी अवेलेबल हुआ उसका ट्रांसमिशन का वैल्यू नाइन्टी सेवन हुआ, मतलब क्लोज करना है कर्टन को, मतलब वो दूसरे डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में घूमना शुरू कर देगी, ठीक है। और इसके बाद अगर वैल्यू जो है वो हुई है एटी थ्री, मतलब स्टॉप करना है, ठीक है। हालांकि स्टॉप करने की ज़रूरत नहीं, हम ऐप ऐसी बनाएंगे कि जब तक हम बटन को होल्ड करके रखेंगे तब तक वो मोटर मूव करेगा, जैसे बटन को रिलीज़ करेंगे वो मोटर ऑफ हो जाएगा, इसलिए स्टॉप कमांड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फिर भी हमने यहाँ पर कोडिंग कर दी है, ठीक है। तो केवल इतना ही कोड है। आप क्या करेंगे, Arduino ऊनो चूज़ करेंगे, कॉम्पोर्ट चूज़ करेंगे और अब इसको अपलोड करेंगे, ठीक है। कंपाइल के लिए हम बटन दबा देते हैं, अब हमारा कोड कंपाइल होने लग जाएगा और डन कंपाइलिंग लिखा हुआ आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए कोड कंपाइल होना शुरू हो गया और इसके बाद हम कोड अपलोड करेंगे, ठीक है। और जैसे ही हम उसको अपलोड कर देंगे, देखिए यहाँ पर डन कंपाइलिंग का मैसेज आ गया है। अब ऊपर जो है सेकंड नंबर का बटन आपको दिख रहा होगा लेफ्ट साइड से, ये अपलोड का बटन है। हम अब अपलोड करेंगे। अगर कोई एरर होता हमारे कोड में तो कंपाइलिंग में एरर वो आ जाता, ठीक है। तो पहले एक बार कंपाइल करेंगे फिर अपलोड करेंगे। जैसे ही डन अपलोडिंग यहाँ लिखा हुआ आता है, मतलब कोड अपलोड हो चुका है, बहुत ही अच्छी बात है। अब हम क्या करेंगे कि आ, हमारा सर्किट कंप्लीट हो गया है, इसको कंप्यूटर से डिस्कनेक्ट करेंगे इस यू एस बी केबल को। यहाँ से मैं इसे डिस्कनेक्ट करता हूँ और अब आप देखेंगे कि यहाँ पर आप एक बटन है, इस बटन को दबाकर हम इसका पावर ऑन करेंगे, जो कि इसमें बैटरी लगाई है ना वो ऑन हो जाएगी। और पहले हम एक काम करते हैं, ये मोटर कनेक्ट कर देते हैं, उसके बाद इसका पावर ऑन करेंगे और फिर bluetooth App के थ्रू मैं आपको चलाना बताऊंगा कैसे इसको चलाना है। जो bluetooth App है उसका डाउनलोड लिंक भी मेरे ब्लॉग के ऊपर अवेलेबल है और ब्लॉग का एड्रेस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, तो ऐप आप वहां से इंस्टॉल कर लीजिएगा, ठीक है। और कोड का स्क्रीनशॉट भी आपको मेरे ब्लॉग पर मिल जाएंगे। ओके, तो इसका पावर ऑन किया, पावर ऑन करते इसकी लाइट जल गई है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, इसको जो है कनेक्ट करना है। तो हम अपना मोबाइल लेंगे। अभी आप देखेंगे यहाँ ब्लूटूथ में लाइट जो है ये ब्लिंक कर रही है, मतलब ये पेयर नहीं हुआ है, ठीक है। पेयर जब नहीं होता है तो इसका पैटर्न ब्लिंकिंग का ऐसा होता है, ठीक है। जैसे पेयर हो जाए किसी मोबाइल से तो इसका पैटर्न चेंज हो जाता है। चलिए सेटिंग्स में जाएंगे मोबाइल की और यहाँ पर ब्लूटूथ में जाएंगे। ब्लूटूथ में जाके हम फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। यहाँ पर सर्चिंग चल रही है, तो ये एच सी जीरो फाइव जो आपको दिखाई दे रहा है ना, वो ये रहा। ये ऑप्शन पे टैप करेंगे और इसमें कोड डालेंगे इसका पेयर करने का वन टू थ्री फोर। अच्छा, इसका जो नाम है ना एच सी जीरो फाइव, ये भी चेंज कर सकते हैं और इसका जो ये कोड है ये भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कैसे करेंगे इस एच सी जीरो फाइव का नाम चेंज, तो आप कमेंट करके बताइए, मैं इसके ऊपर सेपरेट वीडियो बना सकता हूँ। ओके, तो यहाँ पर हमने इसको पेयर कर लिया। अब हमारी ये ऐप है smart curtain, ठीक है। ये ऐसे bluetooth curtain है और स्मार्ट बनाएंगे इसको, एलेक्सा वगैरह से भी करवाएंगे, ओवर the internet भी, ठीक है। फिलहाल ये bluetooth curtain है, ठीक है। तो इस ऐप को हमने ओपन किया, आप देखेंगे यहाँ पर तीन बटन और एक बटन ऊपर है जो कनेक्ट का है, इसको एक बार दबाएंगे और इसको दबाने के बाद हम क्या करेंगे, हम एच सी जीरो फाइव यहाँ पे चूज़ करेंगे, जो कि ये रहा सेकेंड नंबर पे। ओके, तो अब ये ब्लूटूथ के साथ पेयर हो गया, हमारा सॉफ्टवेयर ऐप जो है वो इसके साथ पेयर हो गई है हार्डवेयर के साथ। अब जब हम बटन दबाएंगे, देखिए मैं यहाँ पे ओपन का बटन दबाता हूँ तो ये एक डायरेक्शन में घूमेगा। देखो नहीं घूम रहा है, क्यों नहीं घूम रहा है बताऊँ आपको क्यों नहीं घूम रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पर ये जो टी एक्स are x थे ये कनेक्ट नहीं किए थे, ठीक है। तो चलिए इसे कनेक्ट करेंगे तभी एच सी जीरो फाइव जो है डेटा Arduino को देगा। अभी देखिए ये ऑलरेडी पेयर्ड है। ओके, तो यहाँ से एक बार कर लेते हैं कनेक्ट में जाके एच सी जीरो फाइव, और अब हम जब ओपन का बटन दबाएंगे, देखिए वहाँ मोटर जो है रोटेट हो रही है, ठीक है। ओपन का बटन दबाया तो ये अलग डायरेक्शन में रोटेट हो रही है और क्लोज का बटन दबाया तो अलग डायरेक्शन में रोटेट हो रही है, मतलब वाइस वर्सा काम कर रही है। अगर ये उल्टा करे, ओपन की जगह क्लोज कर रही हो कर्टन को, तो यहाँ पर जो पिन से एट वाली जो नाइन पर डाल दीजिए, नाइन वाली एट पर डाल दीजिए, तो ये वापस प्रॉपर वर्क करने लग जाएगी। ओके ओके तो यहाँ पर हमारी ऐप के थ्रू हमारी डीसी मोटर वर्क कर रही है। अब हम इस पूरे मैकेनिज्म को डेफिनेटली कर्टन के साथ अटैच कर देंगे और फिर हमारा जो है कर्टन इसके साथ मूव करने लग जाएगा, ठीक है। पिछले वीडियो में जो कर्टन बताया था उसमें कुछ मॉडिफिकेशन मैंने कर दिए हैं। अब एक लार्ज बड़ा पर्दा हमने लगाया है, बड़ा कर्टन हमने लगाया है और उसको हमारा मैकेनिज्म के थ्रू हम जो है मूव करेंगे, ठीक है। तो हमने जो अभी ये पूरा इस बोर्ड के ऊपर सर्किट बनाया है ना, इसको हम कर्टन के नीचे माउंट कर देते हैं, फिर आपको आगे की वायरिंग बताता हूँ। देखिए हमने ये यहाँ पर ये माउंट कर दिया, ये बी एम एस वाला ट्वेल्व वोल्ट का पावर सप्लाई और यहीं पर डी सी जैक लगा हुआ है जिससे हम इस बैटरी को चार्ज कर सकते हैं। ये हमारा मोटर ड्राइवर सर्किट है। मोटर ड्राइवर सर्किट जो है यहाँ पर देखिए ये ये एच सी जीरो फाइव जुड़ा हुआ है, यहाँ पे मोटर को डायरेक्शन के लिए पिन गई हुई है, ये इसका पावर बटन है, ठीक है। तो इसको ऑन ऑफ यहाँ से कर सकते हैं। ऑन करने के बाद देखेंगे आपकी ये हमारी जो मोटर है वो कर्टन को ड्राइव करने वाली मोटर वहाँ लगी हुई है, वहाँ दिख रही होगी आपको, कर्टन से छुप रही है, कोई बात नहीं। तो वो जो है मोटर वो इस कर्टन को ओपन और क्लोज़ करेगी, ठीक है। और ये मोटर ड्राइवर पर हमने इसके वायर्स जोड़ दिए हैं, ठीक है। अभी हमने इसमें लिमिट स्विच नहीं लगाए हैं क्योंकि हमने ऐप ऐसी बनाई है कि जब तक बटन दबाएंगे तब तक कर्टन चलता रहेगा, ठीक है। तो लिमिट स्विच भी आगे लगाएंगे और भी सेफ्टी इसमें रखेंगे। फ़िलहाल जो है इसी ऐप से चला के मैं आपको बताता हूँ। ये हमारी जो ऐप है इसको ओपन करेंगे, कनेक्ट में जाएंगे और एच सी जीरो फाइव यहाँ पे चूज़ कर लेंगे, ठीक है। जैसे ही कनेक्ट होगी ब्लिंकिंग का पैटर्न चेंज हो जाएगा, देखिए चेंज हो गया। अब देखिए यहाँ पे ओपन का बटन मैं जैसे ही दबाऊंगा तो कर्टन ओपन होना शुरू हो गया है, दिख रहा है आपको। देखिए ऊपर जो रस्सी है मूव कर रही है रोप, और ये हमारा कर्टन ओपन हो रहा है।
ओके। और जैसे मैं बटन छोड़ूंगा वो स्टॉप हो जाएगा, और जैसे क्लोज़ का बटन दबाऊंगा देखिए क्लोज़ होना शुरू हो गया, बटन छोड़ते ही स्टॉप हो जाएगा वापस से, ठीक है। तो इस तरह का ऐप बनाया है, तो काफ़ी इजी है। आप जो है आ, कोई भी ब्लूटूथ कार की कोई ऐप हो तो उससे भी आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं, तो ठीक है। तो ये हमारी डीसी मोटर है, देखा होगा आपने पिछले वीडियो में कैसे हमने मैकेनिज़्म बनाया था। अभी हमने क्या किया, बड़ा एक पर्दा लगा दिया है नीचे रोड के ऊपर, और नीचे जो रोड के ऊपर जो कर्टन है ना, ऊपर एक रोप से जोड़ दिया, अटैच कर दिया। तो अब वो रोप ऊपर घूमती है तो ये कर्टन इस रोड के ऊपर जो है आराम से मूव करता है। ये ज़्यादा सक्सेसफुल मॉडल है क्योंकि पर्दा आपका कितना भी भारी हो अब जो है इस रोड के ऊपर रहेगा और जो रोप है केवल उसको खिसकाने का काम करेगी। तो ये मैकेनिज्म काफ़ी सक्सेसफुल रहेगा। अच्छा, ये वन साइड में मूव कर रहा है। आप अगर डबल पर्दा लगाते हैं, डबल ऊपर जो कर्टन रोप आप देख रहे हैं ये दोनों डायरेक्शन में मूव कर रही है, एक तरफ लेफ्ट में जा रही है, एक तरफ राइट में। तो अगर दो पर्दे भी हम यूज़ करते हैं, दो कर्टन भी यूज़ कर सकते हैं, तो आसानी से इसी सर्किट की मदद से हम इसको दोनों डायरेक्शन में ओपन और क्लोज कर सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करें। कमेंट करके मुझे बताएं इसमें और नया क्या इनोवेशन चाहते हैं, क्या मॉडिफिकेशन चाहते हैं, और बिल्कुल मैं अगला वीडियो उसी के ऊपर बना के लेके आऊँगा। अगर आप चाहते हैं कि इसे इंटरनेट के थ्रू कैसे कंट्रोल करें, या नोड एमसीयू के थ्रू, वाईफाई के थ्रू, या किसी वाईफाई ऐप के थ्रू कैसे कंट्रोल करें, या आप अगर वॉइस कमांड से चाहते हैं तो बिल्कुल बताइए, मैं आपके लिए आपको ऐप बनाना भी सिखाऊंगा और इस कर्टन को भी मूव करा के बताऊंगा इन सभी टेक्नोलॉजीज़ से। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक तो करना हक है आपका, और ये वीडियो कैसा बना है ये जानना मेरा हक है, तो कमेंट करके मुझे बताइए ये वीडियो कैसा बना है, ठीक है। अच्छा, ये जो कर्टन के लिए जितने भी एसेसरीज़ यूज़ किए हैं ना, जितने भी आइटम यूज़ किए हैं, सारे आइटम मेरे पास अवेलेबल है। आप डी I Y kit ले सकते हैं, और किसी को अगर रेडीमेड पूरा सर्किट चाहिए, पूरा मैकेनिज्म चाहिए तो वो भी अपने पास अवेलेबल है। पूरी प्रोफेशनल किट देंगे आपको एल्यूमिनियम फ्रेम वाली, जिससे आप जो है अपने मोबाइल फ़ोन से आप कंट्रोल कर पाएंगे इस कर्टन को। और आगे इसमें और एडवांस भी करने वाले हैं, इसको हम रिमोट से भी चलाएंगे, ठीक है। इसको हम जो है नोड एम सी यू से वाईफाई के थ्रू भी चलाएंगे। तो हर प्रकार की टेक्नोलॉजी के साथ ये मैकेनिज़्म अवेलेबल है हमारे पास। Thank you very much, have a good day, love you all.